नमो राघवाय नमो राघवाय, जय जय श्री सीताराम, जय जय श्री सीताराम। श्री नारायण जी कहते हैं, लक्ष्मी दक्षिण देश में यह दूसरे अध्याय का महात्म्य है। कथा पढ़ने से जो फल प्राप्त होता है उसी को महात्म्य कहते हैं। श्री नारायण जी कहते हैं, लक्ष्मी दक्षिण देश में पूर्ण नामक नगर में सुशर्मा नामक धनी एक साधु की सेवा करता था। वह एक दिन साधु से बोला, मुझे नारायण जी के पाने का उपदेश करो। बहुत दिन बीतने पर वह एक बालक ब्रह्मचारी आया। उसने ब्रह्मचारी से विनय करी कि मुझे नारायण जी के पाने का उपदेश दो। तब बालक ब्रह्मचारी ने कहा, मैं तुझे कल्याणकारी दूसरे अध्याय का पाठ सुनाता हूँ। सुशर्मा ने पूछा, गीता का अध्याय सुनकर कोई कृतार्थ भी हुआ है? बाल ब्रह्मचारी ने कहा हाँ पहले एक प्राचीन कथा सुनो। एक अयाली वन में बकरियाँ चराया करता था। एक दिन वह बकरियाँ लेकर वापस घर को आ रहा था कि रास्ते में सिंह बैठा दिखाई दिया। सबसे आगे वाली बकरी को देखकर सिंह डर कर भाग गया। अयाली ने पूछा कि वह सिंह बकरी से डर कर क्यों भाग गया है? मैंने कहा कि वह बकरी पिछले जन्म में डायन थी और सिंह फंदक था। एक दिन बकरी डायन ने फंदक को खा लिया। वही फंदक मार कर यह सिंह बना और वह डायन बकरी बनी। सिंह को पिछला जन्म याद था। अब बकरी को देखकर सिंह ने जाना कि यह डायन मुझे खाने आई है, यह डायन मुझे खाने आई है, डायन मुझे खाने आई, इसलिए भाग गया। अयाली ने पूछा, मैं पिछले जन्म में कौन था? मैंने कहा, तू पिछले जन्म में चंडाल था। अयाली ने कहा, क्या हमारा उद्धार भी हो सकता है? मैंने उन्हें गीता का दूसरा अध्याय सुनाया। उन तीनों की मुक्ति हुई। अब ब्रह्मचारी ने सुशर्मा को वहाँ गीता के शब्द सुनाए। वह गीता का ज्ञान सुनकर मुक्त हुआ और देव देह पाकर वैकुंठ को गया। श्री कृष्ण जी बोले, हे लक्ष्मी, श्री गीता जी के श्रवण करने से मुक्त हो जाते हैं। बोला वृंदावन बिहारी लाल की जय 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 श्री सीताराम, जय जय श्री सीताराम। बोला वृंदावन बिहारी लाल की जय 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 श्री सीता।